नमस्कार मित्रों, स्वागत है Go Bharat पर और मैं आपका साथी भवानी सिंह। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूँ। और मित्रों, जो आज का वीडियो है आ, मैं बता रहा हूँ आपको मेरी जो गायों की अभी की प्रेजेंट की कंडीशंस है। आ, आपने काफ़ी पुराने वीडियो भी देखे हुए गर्मियों के दिनों में जब हमारे राजस्थान में क्या है कि सूखा चारा ही होता है, लेकिन अभी क्या है कि भाद्रपद महीना चल रहा है और घास भी हल्की हल्की पकने लग गई है। इस बार बारिश तो हालांकि अच्छी नहीं हुई है पश्चिमी राजस्थान में, लेकिन हमारे गाँव में और आसपास के कुछ क्षेत्र में लगभग लगभग अच्छी बरसात हो गई है चारे के और फसलों के हिसाब से। तो इस बार जो मैंने फ्री ग्रेजिंग के लिए मतलब ओपन ग्रेजिंग के लिए, फ्री ग्रेजिंग का मतलब <laughs> बिना पैसे की नहीं है, फ्री मतलब जो गौ माता अपने आप आराम से चर के अपनी रुचि अनुसार घूम घूम के चरती है। आ, तो अभी मेरे जो घर से है लगभग दो किलोमीटर दूर है ये ज़मीन, तो ये मैंने किराए पे ली है। तो यहाँ पे इस ज़मीन में, क्योंकि हमें गांव में पता रहता है कि कौन सी साइड में जो गांव की होती है वो ज़मीन अच्छी होती है, उसमें मिनरल्स की मात्रा भरपूर रहती है, उसकी वजह से जो चारा भी अच्छा रहता है। और वो चारा अगर गौ माता खाती है तो उसमें क्या है कि उसके हेल्थ भी अच्छी होती है, दूध भी अच्छा प्रोड्यूस करती है। और आ, मतलब हमारे इधर ऐसा कहा जाता है कि बारह ही महीने वो हष्ट पुष्ट और तंदुरुस्त रहती है। तो आज मैं आप सब जो मेरी गायें हैं, गौ माताएँ हैं, उनका दर्शन करवाता हूँ आपको। आप देखिए फ़र्क खुद। आ, ये राजस्थान में हमारे क्या कि मित्रों थोड़े जियोग्राफिकली देखा जाए तो और गुजरात के कुछ क्षेत्र में ये हमारे आ, मतलब टफ कंडीशंस है, उसकी वजह से थोड़ा गर्मियों में थोड़ा सा गौ माताएँ हमेशा डाउन रहती है, लेकिन फिर भी सर्वाइव कर जाती है। और अभी जो आप देखेंगे बिल्कुल रात दिन का फ़र्क है। ये मित्रों सामने जो मेरी गिर गाय है, तो अभी ये इसको ब्याए हुए लगभग डेढ़ से पौने दो महीने हो गए हैं। तो देखेंगे इसकी हेल्थ भी काफ़ी पहले से बेटर हो गई है, क्योंकि ये, ये जो बारिश का जो चारा है इसका प्रभाव ही कुछ ऐसा है। और सामने ये जो गाय है ये है बिच्ची नाम है इसका, आप देखिए। और मित्रों किसी दिन इसका भी एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। ये जो गाय है इसका मेरे प्रति विशेष स्नेह है। और इवन जब मैं यहाँ से वापस ग्रेजिंग के बाद में लेके जाता हूँ घर पे या वापस इधर आता हूँ, तो कोई भी व्यक्ति अगर मुझसे बात करता है या मेरे सामने आके ज़ोर से अगर बोल देता है तो ये मतलब उसके ऊपर अटैक कर देती है। तो इसका भी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा आपको कि कैसे ये मेरे को बचाने के लिए दौड़ती है। और उधर ये सामने कांकरेज नस्ल की है जो सोमती है, इसकी जो माँ थी वो मेरी सर्वप्रथम गाय थी और इसकी माँ तो अभी फ़िलहाल है नहीं। तो ये है सोमती, ये भी अभी नाइन्थ लैक्टेशन में प्रेग्नेंट है, अभी दूध दे रही है। तो विशेषकर हम घर के लिए, हालांकि मैं गिर गायें रखता हूँ, लेकिन घर के लिए मैं और बच्चों के लिए कांकरेज का दूध पीते हैं। मित्रों, राजस्थान में जिस कम्युनिटी से मैं बिलोंग करता हूँ, राजपूत कम्युनिटी, तो ऐसा शुरुआत से अगर हिस्ट्री में देखेंगे तो एक लड़ाकू कम्युनिटी रही है। तो कहीं न कहीं जैसा खान पान का जो प्रभाव है, डीएनए और खान पान का जो प्रभाव पड़ता है, तो सेकंड चीज़ जो खान पान आती है डीएनए के बाद में, वो जो विशेष गुण आपको पीढ़ी दर पीढ़ी मिलता है। इवन राजपूत कम्युनिटी नहीं, राजस्थान में और भी कई लड़ाकू कम्युनिटीज रही है, चाहे वो जाट हो, चाहे गुर्जर हो, चाहे वो रबैरी हो, और भी कम्युनिटी है अलग अलग क्षेत्रों में, तो उनका भी कहीं न कहीं एक विशेष रूप से एक रीजन है, जो देसी गौ माता का दूध है जो हमारे पूर्वज पीते थे, उनसे वो बलशाली भी होते थे और उनका एक स्वभाव में एक विशेष गुण आता था। तो ये कांकरेज हमारे जो बूढ़े बुजुर्ग अभी भी कहते हैं कि अगर बच्चों को लड़ाकू बनाना, इवन वॉरियर्स बनाना है, तो उनको कांकरेज या नारी का दूध पिलाओ। तो क्यों कांकरेज की जो प्रवृत्ति होती है आ, वो एकदम एग्रेसिव होती है, तो उस वजह से ये नेचुरली आपके स्वभाव में ये गुण आता ही आता है। हालांकि साइंस के हिसाब से हो सकता है कुछ अलग है, लेकिन इस चीज़ को आ, आ, मानना ही पड़ेगा। अगर जैसा अपन अन्न खाएंगे वैसा हमारा मन और स्वभाव और गुण होगा ही होगा। हालांकि ये गाय जो है वैसे सीधी है और सामने ये बछड़ियाँ चल रही है। और इधर मित्रों है, ये है जो भावती गिर नस्ल की बहुत ही प्यारी गाय है। देखिए, और सामने मित्रों जो देखिए आप, पहले जो गर्मियों के दिनों में जो हिरल काफ़ी थकी हुई थी, काफ़ी कमज़ोर थी, लेकिन ये बछड़ी है हिरल जो बिच्ची की बेटी है। बैकग्राउंड में जो देख रहे हैं आप आ, इसके बराबर में वो इसकी माँ है और ये हिरल है। तो हिरल भी बहुत अच्छी हो गई है।
और सामने देखिए आप, ये जो बछड़ी है, ये वाली बछड़ी, ये रूपल है जो काबर की बेटी है। जब काबर फर्स्ट लैक्टेशन में थी तो उसकी ये बेटी है। अभी सेकंड लैक्टेशन में भी वो इसकी माँ ने बछड़ी लाई है। और ये है जो सोमती की बेटी है, जो कांकरेज नस्ल की गाय है, उसकी बेटी है लक्ष्मी। तो ये तीनों बछड़ियाँ काफ़ी थकी हुई थी उस समय, लेकिन अब देखिए आप इनमें बिल्कुल अच्छा परिवर्तन। हालांकि मैंने गर्मियों के दिनों में इनको बांटा भी, जो जौ का दलिया है वो स्टार्ट किया था, तो काफ़ी फ़र्क पड़ा था। तो अब ये बहुत अच्छी हो गई है और अभी आने वाले दो तीन महीने जो बाहर चराई होगी तो इनको काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। और सामने मैं ये बता देता हूँ, जो कांकरेज नस्ल की बछड़ी है, जो इसकी माँ थी पाडोल थी, और ये जो मैंने अभी गौशाला में काफ़ी समय पहले दे दी थी। और ये जो है चंदा है, जो मैंने एक इसका प्यारा सा फ़ोटो डाला था मेरे फेसबुक पेज पे और ये शायद यूट्यूब पे भी डाला हुआ है। तो ये फ़ोटो काफ़ी वायरल हुआ था, बहुत ही इसका फ़ोटो में आप साइड में स्क्रीन में पर देख रहे हैं, ये फ़ोटो इसी का है। और अब ये बड़ी हो गई है और देखिए आप कितनी प्यारी लग रही है। मेरे प्रति और हमारे घर वालों के प्रति बहुत ही टॉलरेंट है, बहुत ही शांत है, लेकिन अनजान लोगों के प्रति अगर कोई बाड़े में घुस जाए तो काफ़ी एग्रेसिव हो जाती है चंदा। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। <laughs> ये कैमरे को देख के आ रही है जैसे खाने को है कुछ। और मित्रों सामने जो गाय है, गिर नस्ल की अच्छी गैया है, बुगली नाम है इसका। और इस बार ये बछड़ी लाई थी बिजली, जो इसी की बेटी है। और ये जो है मिठूड़ा को गौशाला में डालने के बाद में गौशाला में, जैन गौशाला में दे दिया था मैंने। तो उसके बाद में जो अर्जुन है, क्योंकि अर्जुन बड़ा हो रहा था तो अर्जुन की भी हेल्थ देखिए अभी बहुत अच्छी हो गई हेल्थ। तो अर्जुन मेरा ये फ्यूचर ब्रीडिंग बुल है। इसकी माँ का 18 लीटर का रिकॉर्ड है, तो बहुत ही अच्छा बुल बनेगा ये। तो ये इस बार जो बारिश के सीज़न चर लेगा तो सर्दियों तक ये आ, क्रॉस होना चालू हो जाएगा, ब्रीडिंग के लिए तैयार हो जाएगा। अभी फ़िलहाल ये ब्रीड नहीं कर रहा है।
लेकिन ये अभी काफ़ी बड़ा हो गया। आने वाले चार से पाँच महीने में ये तैयार हो जाएगा। और सामने मित्रों, ये जो गाय है, काबेर है तो ये काबेर है, अभी सेकंड लैक्टेशन में है, दूध दे रही है। इसकी बछड़ी है जो काजल, बहुत ही अच्छी गिर नस्ल की गाय है ये। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि जो आज का वीडियो है, मेरे फार्म की जो सारी गायें हैं, उनका वीडियो आपको पसंद आया होगा और पसंद आया तो ज़रूर लाइक कीजिए और जो नए व्यूअर्स है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद मित्रों।